बुलेटिन की शुरुआत करते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उड़ीसा सरकार की प्रमुख योजना सुभद्रा का शुभारंभ किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भुवनेश्वर में अट्ठाईस सौ करोड़ रुपए से अधिक रेलवे परियोजनाओं की आधारशिला रखी और उन्हें राष्ट्र को समर्पित किया और साथ ही साथ हजार करोड़ रुपए से अधिक की राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं की आधारशिला भी रखी गई। आपको बताते चले, इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि आज देश भर में गणेश उत्सव की धूम है, गणपति को विदाई दी जा रही है। आज अनंत चतुर्दशी का भी पावन पर्व है, तो वहीं आज विश्वकर्मा पूजा भी है। दुनिया में भारत ही एक ऐसा देश है जहां पर श्रम और कौशल को विश्वकर्मा के रूप में पूजा जाता है। मैं सभी देशवासियों को विश्वकर्मा जयंती की शुभकामनाएं देता हूं। आगे उन्होंने क्या कुछ कहा, आप सुनिए।
आज देश भर में गणेश उत्सव की धूम है, गणपति को विदाई दी जा रही है। आज अनंत चतुर्दशी का पावन पर्व भी है। आज ही विश्वकर्मा पूजा भी है। दुनिया में भारत ही ऐसा देश है जहां श्रम और कौशल को विश्वकर्मा के रूप में पूजा जाता है। मैं सभी देशवासियों को विश्वकर्मा जयंती की भी शुभकामनाएं देता हूं। आज का ये दिन एक और वजह से भी विशेष है। आज केंद्र की एन डी ए सरकार के सौ दिन भी हो रहे हैं। इस दौरान गरीब, किसान, नौजवान और नारी शक्ति के सशक्तिकरण के लिए बड़े बड़े फैसले लिए गए हैं। बीते सौ दिन में तय हुआ कि गरीबों के लिए तीन करोड़ पक्के घर बनाएंगे। बीते सौ दिनों में नौजवानों के लिए दो लाख करोड़ रुपए का पी एम पैकेज घोषित किया गया है। युवा साथियों को इसका बहुत लाभ होगा। इसके तहत प्राइवेट कंपनियों में नौजवानों की पहली नौकरी की पहली सैलरी सरकार देने वाली है।
उड़ीसा सहित पूरे देश में पचहत्तर हजार नई मेडिकल सीटें जोड़ने का भी फैसला किया गया है। आज देश भर में गणेश।
आज हमारे साथ हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री श्रीयुक्त नरेंद्र मोदी जी उपस्थित हैं। वह केवल हमारे देश के ही नहीं बल्कि सारा विश्व के सबसे लोकप्रिय नेता हैं। आज उनका शुभ जन्म दिवस भी है। माननीय प्रधानमंत्री जी, आज इस शुभ अवसर पर मैं यहाँ उपस्थित सारे माताओं और बहनों के तरफ से एवं ओडिशा के साढ़े चार करोड़ लोगों के तरफ से आपका जन्म दिवस की शुभकामनाएं देता हूँ। माननीय प्रधानमंत्री जी, आज के दिन आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। पूरे विश्व से आपके लिए अभिनंदन आ रहा है। आज के दिन इस शुभ अवसर पर आप हमारे बीच उपस्थित है, ये हम सब के लिए सौभाग्य की बात है। इसलिए हम सब आपके बहुत बहुत आभारी हैं।
खबरों में आगे बढ़ते हैं। उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ में गणेश उत्सव बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया जा रहा है और इस उत्सव को मनाने के लिए दस दिन पहले से ही तैयारियां चल रही थी और उसको लेकर भव्य तरीके से गणपति उत्सव को मनाया गया। वहीं आपको बताते चले कि आज विसर्जन को लेकर श्रद्धालुओं में गजब का उत्साह देखा जा रहा है, तो वहीं गणपति बप्पा मोरया के जबरदस्त नारे के साथ लोग के द्वारा भव्य तरीके से जश्न मनाया गया। और वहीं आपको बताते चले कि आज के दिन को लेकर लोगों के द्वारा एक दूसरे पर गुलाल को छिड़क कर होली की तरह भव्य तरीके से इस त्योहार को चार चांद लगाए जा रहे हैं।
योगेश महाजन।
आज ganesh chaturthi है, इसके अवसर पर क्या कहना चाहेंगे आप?
मैं आज यही कहना चाहूँगा, हम लोगों ने काफ़ी तैयारियां की थी। आज बीसवां गणेश उत्सव हमारा संपन्न होने जा रहा है। आज विसर्जन के लिए जा रहे हैं। ये संस्कार सामाजिक संस्था की तरफ से प्रोग्राम होता है और सभी लोग बड़े बैंड बाजों के साथ बड़े तरीके से और फूल गुलाल करते हुए सब लोग आप विसर्जन के लिए राजघाट जा रहे हैं।
क्या विशेषताएं रहती है गणेश विसर्जन की?
हमारी विशेषता रहती है प्रोग्राम की, दस दिन अलग अलग तरीके के कार्यक्रम टीकाराम मंदिर में आयोजित होते हैं। भव्य आयोजन, बड़े कार्यक्रम करते हैं हम लोग और काफ़ी बड़ा एंजॉयमेंट होता है। पूरे शहर के सभी लोग टीकाराम मंदिर पहुँचते हैं।
अब आप कहाँ जा रहे हैं?
इस समय हम राजघाट जा रहे हैं सभी लोग।
देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से देश भर के लोगों को तमाम तरह की योजनाओं से आज लाभान्वित किया गया। आपको बताते चले कि उड़ीसा से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ के ढाई लाख माफ कीजिए ढाई हजार से ज्यादा लोगों को आवास योजना का लाभ दिया गया है और जिसको लेकर लोगों में गजब का उत्साह भी देखा जा रहा है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस कार्यक्रम को देखने के लिए अलीगढ़ के कल्याण सिंह हैबिटेट सेंटर में दर्जनों लोगों के द्वारा प्रस्थान किया गया और इस दौरान लाभार्थियों को चेक व आवास योजना का लाभ देते हुए भारतीय जनता पार्टी के लोगों के द्वारा आज के दिन को स्वर्णिम दिन बताया गया। और दस दिन में आपको बताते चले कि एक तमाम जो लाभार्थी हैं वो वहां पर पहुंचे।
क्या कहना चाहेंगी?
मुझे मुझे मोदी जी ने मकान दिया है आज, और गैस चूल्हा भी दिया है, और मुझे राशन भी मिल रहा है महीने के महीने, और मुझे पैसे भी मिल रहे हैं महीने तीन महीने बाद। मैं विधवा औरत हूँ और मुझे बहुत मोदी जी की बहुत मनोकामना पूरी करे, सौ साल उनकी उम्र बढ़े और और बहुत बहुत धन्यवाद।
पहले कच्चे मकानों में लोग रहते थे, अब वो लाभ मिला है, क्या कहना?
हाँ, लाभ मिला हमें मकान का।
कैसे परेशानी आती थी आप लोगों को,
हमको बहुत परेशानी आई थी, हमारी झोपड़ी में पानी भर जाता था। हमको मकान दिया, गैस चूल्हा दिया, राशन दिया और हमारी पेंशन भी बनवाई है। और उनको भैया मोदी जी का बहुत बहुत धन्यवाद।
क्या कहना?
सबसे पहले तो मैं अलीगढ़ जनपद वासियों की तरफ से आदरणीय प्रधानमंत्री जी को उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई देता हूँ। सबको अलीगढ़ वासियों गणपत गण, ganesh chaturthi की बहुत बहुत बधाइयाँ। साथियों, आज हमारे प्रधानमंत्री द्वारा जो एक बहुत दूर की सोचते हुए उनका विजन था कि हर किसी के गरीब के पक्का घर हो, पक्का छत हो, उसके तहत जो उनके द्वारा एक अभियान शुरू करा गया है अली या इस देश के गरीबों की पक्की छत बनाने का मकान देने का जो सपना उन्होंने लेके चले, जो एक संकल्प लेके चले, उसके तहत आज अलीगढ़ में अट्ठाईस सौ साठ घरों को, परिवारों को उनको पक्की छत देने का आज ये कार्यक्रम रखा गया है।
देखिए, जिन भी लोगों के सर्टिफिकेट्स हैं वो अपने सर्टिफिकेट्स रूडा कार्यालय से कलेक्ट कर सकते हैं। और इसी के साथ आज इस कार्यक्रम की समापन की घोषणा धन्यवाद।
मैं बहुत बहुत बधाइयाँ देता हूँ उन अट्ठाईस सौ साठ परिवारों को जिनको आज प्रधानमंत्री जी के द्वारा उनको पक्के मकान आज आवंटित आवंटित किए गए हैं। उनके पूरे परिवार को मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ और मैं ऊपर से प्रार्थना हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी की लंबी उम्र की कामना करता हूँ और जिस विजन को हम लेके चल रहे हैं इस देश को आगे ले जाने का सपना, वो हमारा सपना जरूर पूरा होगा। दो हज़ार सैंतालीस में हमारा देश विकसित देश बनेगा, इस पूरे विश्वास के साथ।
योजना का लाभ जो लोगों को मिला है और कोई स्वच्छता पखवाड़ा भी चला है, क्या है
देखिए, आज सत्रह सितंबर दो हज़ार चौबीस से लेकर के दो अक्टूबर दो हज़ार चौबीस तक एक स्वच्छता पखवाड़ा का आयोजन शासन के निर्देश पर किया जा रहा है। इसमें हम लोग जन सहभागिता के माध्यम से, जन आंदोलन के माध्यम से, श्रमदान के माध्यम से न केवल शहर को स्वच्छ बनाने के लिए आगे कदम कर रहे हैं, बल्कि जो हमारे स्वच्छा स्वच्छता कर्मी हैं उनके स्वास्थ्य के प्रति जो हमारे स्वार्थी क्लब हैं, स्वच्छता सारथी क्लब विद्यालय में बने हैं, उनके माध्यम से जन जन के बीच में स्वच्छता का न केवल प्रचार प्रसार करेंगे, बल्कि आने वाली पीढ़ियों के लिए एक ऐसा माहौल तैयार करके छोड़ेंगे जहां पर उनको स्वस्थ वातावरण, स्वच्छ वातावरण मिले।
सर? टू पॉइंट जीरो के तहत लाभार्थियों को कोई मकान वगैरह के लाभ मिले?
देखिए, अभी प्रधानमंत्री जी के द्वारा डूडा के जो प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी और ग्रामीण के।
इस वक्त की बड़ी खबर का रुख करते हैं जो कि उत्तर प्रदेश के रायबरेली से सामने आ रही है। आपको बताते चले कि अंधविश्वास व पाखंड के चलते एक युवक की जान चली गई है। जहरीले जंतु के काटने से युवक के हालात बेहद ही नाजुक बने हुए हैं। आपको बताते चले कि अंधविश्वास के चलते जो युवक है वो अस्पताल पहुंच गया। घंटों गंभीर हालत में जो है युवक पड़ा रहा और वहीं हालात नाजुक होने के बाद युवक को जो है जिला अस्पताल में इलाज के लिए जो है उसे ले जाया गया था और इस दौरान युवक की दर्दनाक मौत हो गई। आपको बताते चले कि युवक की मौत के बाद परिवार वालों के बीच कोहराम मच गया है। तो वहीं आपको यह भी बताते चले कि डी थाना क्षेत्र के नया पुरवा का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। तो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं जिसमें कि आपको बताते चले, हालांकि इस खबर में अभी जो है ज्यादा जानकारी जो है वो हाथ नहीं लगी। आपको बता दें कि इसमें अंधविश्वास के चलते, पाखंड के चलते एक युवक की दर्दनाक मौत हो गई है और जिसके बाद आपको बताते चले कि हालांकि परिवार वालों के द्वारा जो है ये भी कहा जा रहा है कि जिला अस्पताल में समय पर इलाज नहीं मिला था, जिसके कारण जो है युवक की दर्दनाक मौत हो गई और वहीं मौत की खबर से परिवार वालों के बीच कोहराम मच गया। खबर उत्तर प्रदेश के रायबरेली से ही है, जहां पर बेखौफ हुए दबंगों ने कानून का कोई भी खौफ जो है अब दबंगों में नहीं रह गया है। कार सवार आधा दर्जन से अधिक दबंगों ने बाइक सवार युवक को जंगल में ले जाकर जमकर मारपीट कर दी। आपको बताते चले कि मारपीट से जब दबंगों का मन नहीं भरा तो दबंगों ने अपने जूते को जीप से चटवाया और जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। मामला ऊंचानगर थाना क्षेत्र के अंतर्गत सवैया राज्य गांव का बताया जा रहा है, जहां के रहने वाले अमन सिंह पुत्र अजय प्रताप सिंह किसी काम से बाइक से जा रहे थे कि तभी कार सवार आधा दर्जन से अधिक दबंगों ने उसके बाइक में टक्कर मार दी और उसके बाद सभी कार सवार उसको अपने साथ कार में भरकर जंगल की ओर ले आए और जहां पर लात घूसों से जमकर पहले तो युवक की पिटाई की गई और फिर युवक से जूते को चटवाया गया, और जिसका वीडियो इस समय आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। वहीं आपको यह भी बताते चले कि इस समय यह वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। वीडियो वायरल होते ही पुलिस प्रशासन में हड़कंप मच गया। तो वहीं मारपीट में घायल युवक अमन सिंह के पिता अजय सिंह ने एक दर्जन से अधिक लोगों को नामजद करते हुए थाने में तहरीर दी है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर फरार आरोपियों की तलाश भी शुरू कर दी है। वहीं वायरल वीडियो लगभग बीस दिन पुराना बताया जा रहा है।
उत्तर प्रदेश के रायबरेली से एक और बड़ी खबर सामने आ रही है। आपको बताते चले कि युवक के द्वारा जहरीले पदार्थ का सेवन कर लिया गया और यह उस स्थिति में किया गया जब मोबाइल की किस्त ना जमा होने से युवक बेहद ही परेशान था। फाइनेंस कंपनी के द्वारा जो मोबाइल है उसको छीन लिया गया था और जिससे जो युवक था वो बेहद ही आहत था और जिसके बाद उसने जहरीले पदार्थ का सेवन कर लिया। वहीं आपको बताते चले कि युवक के हालात बेहद ही गंभीर बताए जा रहे हैं। जिला अस्पताल में युवक का फिलहाल इलाज भी जारी है। शहर कोतवाली के सम्राट नगर की है पूरी घटना बताई जा रही है। तो इस वक्त की बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं जो कि उत्तर प्रदेश के रायबरेली से सामने आ रही है, जहां पर जो किश्तों पे मोबाइल लिया गया था उसकी किश्तें समय पर ना भरने के चलते जो फाइनेंस कंपनी है उनके द्वारा फोन को वापस छीन लिया गया और जिससे आहत युवक ने जहरीला पदार्थ खा लिया।
जिला अस्पताल में इमरजेंसी में as a doctor Dipendra Singh M O मैंने एक विपिन सम्राट नगर से आया हुआ है। जो साथ में अटेंडेंट थे उनके द्वारा बताया गया है कि इसने कुछ मोबाइल खरीदा था, उसकी उस पर कुछ ई एम आईज नहीं भरी हैं, उसके दौरान पे उस डर से, उस आक्रोश में उसने जो है मोबाइल न मिलने पे जहर खाया है।
अभी हालत कैसी?
पेशेंट अभी तो क्रिटिकल पे है, भर्ती कर लिया गया है, वोमिटिंग कराई गई है, गैस्ट्रिक लावाज कराया गया है, लेकिन भर्ती करने के बाद पे आगे की स्थितियां बाकी फिजिशियन द्वारा ज्ञात होंगी कि स्थितियां कैसी हैं। जिला अस्पताल में इमरजेंसी में as a doctor Dipendra Singh M O मैंने एक पेशेंट डील किया हुआ है। ये सस्पेक्टेड पॉइजनिंग का केस है, विपिन सम्राट नगर से आया हुआ है। जो साथ में अटेंडेंट थे उनके द्वारा बताया गया है कि इसने कुछ मोबाइल खरीदा था, उसकी उस पर कुछ ई एम आईज नहीं भरी हैं, उसके दौरान पे उस डर से, उस आक्रोश में उसने जो है मोबाइल न मिलने पे जहर खाया है।
अभी हालत कैसी?
पेशेंट अभी तो क्रिटिकल पे है, भर्ती कर लिया गया है, वोमिटिंग कराई गई है, गैस्ट्रिक लावाज।
खबरों में आगे बढ़ते हैं। भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष के चतुर्थी को आज बिहार में लखीसराय जिले में अनंत चतुर्दशी श्रद्धा और भक्तिभाव के साथ मनाई गई। वहीं आपको बताते चले कि सुबह से ही मंदिरों में श्रद्धालुओं का तांता जो है वो लगा रहा। वहीं पूजा के बाद चौदह गांठ वाले सूत्र को अनंत भगवान का स्वरूप मानकर पुरुष दाएं व महिलाएं बाएं बाजू पर धारण करती हैं और ऐसी मान्यता है कि इस व्रत से अनंत भगवान विष्णु व देवी लक्ष्मी की कृपा प्राप्त होती है। शहर के पुराने बाजार थाना चौक स्थित शिव मंदिर में पुजारी रमेश पांडे के द्वारा, महावीर स्थान मंदिर में पुजारी कैलाश नाथ पांडे के द्वारा और वहीं विधि विधान के साथ इस पूजा को करवाया गया। और इसके अलावा हनुमान मंदिरों में भी सुबह से ही दोपहर तक कथा सुनने व अनंत डोरा बांधने के लिए श्रद्धालुओं की भारी भीड़ लगी रही थी। पुजारी कैलाशनाथ पांडे ने जानकारी देते हुए बताया कि यदि अनंत चतुर्दशी व्रत कर कर चौदह गांठ वाले सूत का धारण कोई व्यक्ति लगातार चौदह वर्ष तक नियम से कड़े होकर करता है तो वह विष्णु लोक की प्राप्ति होती है उसे।
तो आपको बताते चले कि आज जो है तमाम पर्व पूरे देश भर में मनाए जा रहे हैं और जिसमें कि जो लोगों की आस्था है वो इस तस्वीरों की वो प्रतीक है, जिसमें कि आप देख सकते हैं कि बिहार के लखीसराय में आज अनंत चतुर्दशी की पूजा बड़े ही भक्ति भाव के साथ मनाई गई। तो आपको बताते चले ये जो तस्वीरें हैं जो कि मनमोहक तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। आज लखीसराय में तमाम मंदिरों में लगातार सुबह से ही भक्तों का तांता लगा रहा, जिसमें कि आपको बताते चले कि आज भक्ति भाव के साथ मंदिरों में पहुंचकर भक्तों के द्वारा अनंत चतुर्दशी की पूजा में भाग लिया गया। और साथ ही साथ आपको बताते चले कि आज के व्रत को लेकर मान्यता है कि जो भी आज का व्रत करता है भगवान विष्णु के साथ साथ माँ लक्ष्मी का जो कृपा होती है वो उन्हें प्राप्त होती है और साथ ही साथ जो भी आपकी मनोकामना होती है वो भी पूरी होती है। खबरों में आगे बढ़ते हैं। अब खबर बिहार के नवादा से है, जहां पर नरहट थाना क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम रहमत नगर भवनौर में एक का युवक के द्वारा जो है वो मोटरसाइकिल से घर आने के क्रम में मोहम्मद अशरफ अली के मुर्गा से सट जाने के कारण विवाद हो गया और जिसके बाद मारपीट से युवक जख्मी हो गया। बेहतर इलाज हेतु तो उसे पी एच सी में लेकर जाया गया, जहां पर आपको बताते चले कि पटना में इलाज के क्रम में उसकी दर्दनाक मौत हो गई। तो वहीं सूचना मिलने पर पुलिस के द्वारा तुरंत कार्रवाई करते हुए पी एम सी एच पहुंचकर जख्मी व्यक्ति के बयान के आधार पर नरहट थाना कांड का दर्ज कर लिया गया और मामले की गंभीरता को देखते हुए पुलिस अधीक्षक नवादा के निर्देशानुसार थाना अध्यक्ष के नेतृत्व में एक एस I T का गठन भी किया गया।
कल इसमें चार लोगों की गिरफ्तारी की गई, जिसमें से तीन अभियुक्त जो हैं वो तिलैया से गिरफ्तार किए गए, एक वीरगंज से जो है वो पकड़ा गया। इसमें जो मेजरली अभियुक्त जो इन्वॉल्व थे मोहम्मद आमिर और मोहम्मद शाबिर, इसके अलावा मोहम्मद जावेद और मोहम्मद शोएब, ये चार अभियुक्तों को पकड़ा गया है। इसमें जो ये लोग सभी रहमत नगर के रहने वाले हैं, एक ही गांव के जो अभियुक्त हैं और जो पीड़ित पक्ष हैं, दोनों एक ही दोनों एक ही गांव रहने वाले हैं।
ये लोग रहने वाले कहाँ?
और हल्का जो है गाड़ी से लगने के टकराव के उपरांत प्रोवोकेशन के आधार पर दोनों के बीच में जो है लड़ाई हुई। एक जो है फट्टे से उनको जो है वार किया गया था सर पे उनको चोट लगी थी और वो अनकॉन्शियस हो गए थे। उसके उपरांत इलाज के क्रम में उनकी मृत्यु हो गई। इसमें जो टोटल अक्यूज थे, सात नामजद अभियुक्त बनाए गए हैं। उसमें से चार जो मेन अभियुक्त थे उनको पकड़ लिया गया है। मोहम्मद अशरफ जो अभी फरार हैं, बाकी दो और जो अभी फरार हैं उन्हें जल्द पुलिस जो है पकड़ लेगी और साथ साथ इनको आज जो है वो फॉरवर्ड किया जा रहा है। उसके उपरांत उनको पुलिस रिमांड पर ले जाके वापस जिस हथियार से जो है इनके ऊपर वार किया गया था उसको भी रिकवर करने का प्रयास पुलिस द्वारा किया जाएगा। ये अच्छा काम एक नारठ थाना क्षेत्र और रजौली अनुमंडल और नवादा पुलिस द्वारा किया।
अगली खबर उत्तर प्रदेश के रायबरेली से है, जहां अंधविश्वास व पाखंड के चलते एक युवक की दर्दनाक मौत हो गई है। आपको बताते चले कि जहरीले जंतु के काटने के बाद युवक की दर्दनाक मौत हो गई। युवक के जो हालात हैं वो पहले से ही बेहद गंभीर बने हुए थे और जिसके बाद आनन फानन में परिजनों के द्वारा उसे जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया और जहां इलाज के क्रम में उसने दम तोड़ दिया। आपको बता दें कि जो अभी जानकारी सामने आई है उसके अनुसार यही बताया जा रहा है कि अंधविश्वास के चलते युवक की दर्दनाक मौत हुई है। घंटों गंभीर हालत में जो है वो अस्पताल में पड़ा रहा और समय पर जो है इलाज युवक को नहीं मिल पाया था और यह भी एक अहम कारण युवक की मौत का बताया जा रहा है, क्योंकि परिजनों का जो आरोप है वो लगातार अस्पताल पर भी लगाया गया है, क्योंकि उनका कहना है कि जब हम युवक को अस्पताल में लेकर आए थे उसके बाद कई घंटों तक युवक को नहीं देखा गया, उसकी जांच नहीं की गई और जिसके कारण उसने दम तोड़ दिया।
जिला अस्पताल की इमरजेंसी में as A M O doctor Dipendra Singh मैंने एक सस्पेक्टेड स्नेक बाइट का पेशेंट देखा है। पेशेंट काफ़ी सीरियस कंडीशन में था, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस में था और परिजनों द्वारा पूछने बताया गया कि लगभग तीन से चार घंटे पहले स्नेक का बाइट हुआ था, कहीं पे दिखाया नहीं, कहीं ले नहीं गए और अंधविश्वास के चक्कर में इधर उधर टहलते रहे। उसके बाद पे यहाँ आए तो पेशेंट काफ़ी डिजीज़ कंडीशन में था, बहुत शॉक में था। हम लोगों ने बेसिक मैनेज किया है और उसको अंदर वार्ड में भेज दिया है। पेशेंट कंडीशन बहुत क्रिटिकली इल है।
तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों की जानकारी के लिए बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।